Hello friends, welcome to study with Gyan Prakash. आइए शुरू करते हैं 26 दिसंबर के करंट अफेयर। और पहला क्वेश्चन होगा, कश्मीर में चिल्लई कला की शुरुआत इस वर्ष 2021 में किस तिथि से हुई है? अब देखो, ये जो चिल्लई कला है क्या होता है, इसके बारे में बात करेंगे। इसकी शुरुआत हुई है 21 दिसंबर से, यानी कि विकल्प बी आपका यहाँ पर करेक्ट है। अब ये तस्वीर देखकर आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि कश्मीर में एक समय ऐसा भी होता है जब वहाँ पर ठंड बेहिसाब पड़ती है, बहुत ही तेज़ पड़ती है। तो इसी कंडीशन को यहाँ पर चिल्लई कला कहते हैं। चिल्लई कला का जो समय होता है वो लगभग 40 दिनों का होता है। तो कश्मीर में मंगलवार 21 दिसंबर को 40 दिन का चिल्लई कला का दौर शुरू हो गया है और इस दौरान इस क्षेत्र में कड़ाके की ठंड पड़ती है। यहाँ की प्रसिद्ध डल झील के साथ साथ घाटी के कई हिस्सों में पानी की आपूर्ति लाइनों सहित जलाशय जम जाते हैं और इस दौरान अधिकतर इलाकों में बर्फबारी की संभावना भी सबसे अधिक रहती है। खासकर ऊंचाई वाले इलाकों में भारी हिमपात होता है। चिल्लई कला के 31 जनवरी को खत्म होने के बाद 20 दिन का चिल्लई खुर्द और फिर 10 दिन का चिल्लई बच्चा का दौर शुरू होता है। तो सबसे पहले तो कड़ी ठंड का दौर होता है जो कि 40 दिन का होता है चिल्लई कला। उसके बाद 20 दिन चलता है चिल्लई खुर्द और फिर 10 दिन चलता है चिल्लई बच्चा। मतलब कुल मिला के देखा जाए तो लगभग ये जो दौर होता है वो दो महीने दस दिन का होता है। तो ये काफ़ी जो ठंडक वाला माहौल रहता है और इसे ही कहा जाता है चिल्लई कला। तो इसको आप याद रखना। आगे बढ़ते हैं। एफडीए द्वारा अनुमोदित एचआईवी संक्रमण के जोखिम को कम करने के लिए दुनिया की पहली इंजेक्शन योग्य दवा कौन सी है? अब देखो, ये एफडीए के द्वारा इसका अनुमोदन कर दिया गया है। एचआईवी के बारे में आप जानते हैं, इसको रोका तो नहीं जा सकता, लेकिन इसका संक्रमण का जो जोखिम है उसको कम करने के लिए एक इंजेक्शन को लॉन्च किया गया है जिसको नाम दिया गया है एप्रेट्यूड, यानी कि विकल्प ए इसका करेक्ट है, एप्रेट्यूड। तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, एप्रेट्यूड इंजेक्शन फॉर एचआईवी। और 20 दिसंबर को खाद्य एवं औषधि प्रशासन एफडीए द्वारा अनुमोदित एचआईवी संक्रमण के जोखिम को कम करने के लिए दुनिया की पहली दवा जो कि इंजेक्शन रूप में लॉन्च की गई है, यह एक इंजेक्शन है, इसका नाम एप्रेट्यूड है और इसका सामान्य नाम होगा cabotegravir extended release injectable suspension. Food and drug administration के बारे में बात करें, यानी कि एफडीए के बारे में, इसको एफडीए या फिर यूएसएफडीए भी कहते हैं। हेडक्वार्टर मिलेगा आपको कहाँ पर? यूनाइटेड स्टेट के मैरीलैंड में आपको इसका हेडक्वार्टर मिलेगा। स्थापना हुई थी 30 जून 1906 को, तो याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर बनास डेयरी काशी संकुल परियोजना की आधारशिला रखी है? बनास डेयरी काशी संकुल की ये जो परियोजना है, इसकी जो आधारशिला है कहां पर रखी गई है? वाराणसी में। तो सही जवाब इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, यानी कि वाराणसी। तो देखिए फ्रेंड्स, 30 एकड़ भूमि में फैले इस डेयरी का निर्माण लगभग चार करोड़ रुपए की लागत से होगा और इसमें रोजाना पाँच लाख लीटर दूध के प्रसंस्करण की सुविधा होगी। इससे ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूती मिलेगी और क्षेत्र के किसानों को प्रगति के नए अवसर भी मिलेंगे। प्रधानमंत्री बनास डेयरी के से जुड़े 1.7 लाख से अधिक दूध उत्पादकों के बैंक खाते में लगभग 35 करोड़ रुपए का बोनस डिजिटल के रूप में स्थानांतरित किया जाएगा प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा। अगला क्वेश्चन होगा, हाल ही में किस देश ने सिनेमा सेंसरशिप को समाप्त कर दिया है? यानी कि यहाँ पर जो थोड़ी सी बोल्ड फिल्में होती हैं वो भी रिलीज होंगी, उनको एक अलग टैग दिया जाएगा। तो ये काम किया गया है कहाँ पर? ऑप्शन डी यानी कि यूएई में। देखिए फ्रेंड्स, संयुक्त अरब अमीरात ने फिल्मों की रिलीज को लेकर लीक से हटते हुए एक बड़ा फैसला किया है। इसके तहत अब फिल्मों की रिलीज पर किसी तरह का सेंसर नहीं होगा। यूएई की सरकार कुछ समय से अपने कई ऐसे कानूनों में बदलाव कर रही है जो खाड़ी के इस्लामिक देशों में मान्य हैं। यूएई की सरकार अब फिल्मों में सेंसरशिप के बजाय उन्हें 21 प्लस रेटिंग से रिलीज करेगा। 21 प्लस रेटिंग यानी कि इसे देखने वाले जो लोग होंगे उनकी उम्र 21 साल से अधिक होनी चाहिए। तो संयुक्त अरब अमीरात के बारे में कुछ बिंदु बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, रिवीजन बिंदु हैं ये। जैसे कि संयुक्त अरब अमीरात के मंगल मिशन का नाम याद रखिएगा, होप मिशन है। और संयुक्त अरब अमीरात के आगामी अंतरिक्ष अभियान के लिए चुने गए जो दो अंतरिक्ष यात्री हैं उसमें एक नाम जो फीमेल हैं उनका नाम है नोरा अल मात्रोसी और मोहम्मद अल मुल्ला। ये दो लोग हैं जो कि यूएई के आगामी अंतरिक्ष अभियान के लिए चुने गए हैं। यूएई की राजधानी अबू धाबी है, मुद्रा का नाम है दिरहम, यूएई दिरहम कहते हैं उसे। राष्ट्रपति कौन है? Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan. Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan, मुझे तो बस खलीफा नाहयान ही याद रहता है। आईसीसी का मुख्यालय दुबई में है और यहीं पर है दुनिया की सबसे ऊंची इमारत जिसका नाम है बुर्ज खलीफा, जिसकी ऊंचाई कितनी है? आठ सौ उनतीस दशमलव आठ मीटर, आठ सौ उनतीस दशमलव आठ मीटर। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन होगा कि राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस यानी कि नेशनल कंज्यूमर राइट्स डे 2021 ये कब मनाया गया? तो देखो ये जो नेशनल कंज्यूमर राइट्स डे होता है ये प्रतिवर्ष 24 दिसंबर को मनाया जाता है, यानी कि विकल्प बी इसका यहाँ पर करेक्ट है, 24 दिसंबर। और इसकी इस साल की थीम है प्लास्टिक प्रदूषण से निपटना, यानी कि टैकलिंग प्लास्टिक पोल्यूशन। हाल ही में आपको याद होगा कि विश्व मृदा दिवस मनाया गया था 5 दिसंबर को, भारतीय नौसेना दिवस मनाया गया था 4 दिसंबर को, अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस मनाया गया था 7 दिसंबर को और राष्ट्रीय सशस्त्र बल दिवस मनाया गया था। ये कब मनाया गया था? ये 7 दिसंबर को मनाया गया था। और इस दिन को राष्ट्रीय सशस्त्र बल दिवस के रूप में मनाने का उद्देश्य सशस्त्र बलों की बेहतरी के लिए लोगों से धन एकत्र करना है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डेज हैं, इनका रिवीजन हम लोग साथ साथ करते चलेंगे। आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो यानी कि एन नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के नए डीजी बनाए गए हैं कौन? तो यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा विवेक गोगिया जी। ऑप्शन सी इसका करेक्ट है, विवेक गोगिया। तो अरुणाचल प्रदेश, गोवा, मिजोरम और केंद्र शासित प्रदेश यानी कि एजीएम यूटी कैडर के 1990 बैच के आईपीएस विवेक गोगिया को सोमवार को राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो एनसीआरबी का निदेशक नियुक्त किया गया है। विवेक गोगिया एनसीआरबी के मौजूदा निदेशक रामफल पंवार की जगह लेंगे। रामफल पंवार 31 दिसंबर 2021 को रिटायर हो रहे हैं। और अगर एनसीआरबी के बारे में बात करें फ्रेंड्स, तो यह एक इंडियन गवर्नमेंट एजेंसी है जो कि जितने भी आपराधिक आंकड़े होते हैं, collecting and analysing crime data as defined by the Indian Penal Code and special and local laws. और एनसीआरबी का हेडक्वार्टर आपको मिलेगा नई दिल्ली में और यह गृह मंत्रालय का ही एक हिस्सा है। स्थापना इसकी हुई 11 मार्च 1986। मोटो इसका क्या है? Empowering Indian police with information technology. तो याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। यह बताइए कि महिला गोल्फ प्लेयर अदिति अशोक को किस मोटर कंपनी ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? अदिति अशोक को किस मोटर कंपनी ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि हुंडई कंपनी ने। तो विकल्प बी आपका करेक्ट है यहाँ पर। और इसी के साथ आपको याद दिला दें, आपको याद होगा कि पिछले दिनों हमने पढ़ा था उत्तराखंड के ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं ऋषभ पंत, अरुणाचल प्रदेश के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं संजय दत्त और कोविड टीकाकरण के लिए महाराष्ट्र के ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं Salman Khan. Crypto exchange coin DCX, ये जो कॉइन डीसीएक्स है इसके ब्रांड एम्बेसडर कौन है? अमिताभ बच्चन है। अमोय के ब्रांड एम्बेसडर भी बनाए गए हैं यही, यानी कि ब्रांड अमिताभ बच्चन ही। और टाटा एआईए लाइफ इंश्योरेंस के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? नीरज चोपड़ा बने हैं। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किस देश ने दुनिया का पहला anti COVID nineteen stainless steel का निर्माण किया है? अब ये प्रश्न आपको थोड़ा सा दुविधा में डाल रहा होगा कि स्टेनलेस स्टील वो भी एंटी कोविड, ये कैसे? देखिए फ्रेंड्स, आपको पता होगा कि जो कोविड का वायरस है ये सतह पर भी लगभग मतलब काफ़ी दिनों तक जिंदा रहता है, लेकिन ये जो स्टील बनाया गया है anti COVID nineteen stainless steel, इसकी सतह पर यह जीवाणु अधिक समय तक जीवित नहीं रहता है, मतलब कुछ घंटों में ही यह समाप्त हो जाता है। अब विषाणु है तो उसके लिए मृत्यु शब्द का प्रयोग नहीं कर सकते कि उसकी डेथ हो जाती है, डेथ तो होती नहीं, विषाणु है, वायरस है वो। तो इस स्टील को बनाया गया है हांगकांग के द्वारा, यानी कि विकल्प ए आपका यहाँ पर करेक्ट है। तो हांगकांग ने दुनिया का पहला एंटी कोविड स्टेनलेस स्टील बनाया है जो तेजी से फैल रहे कोरोना वायरस के ओमिक्रॉन वेरिएंट को घंटों के भीतर खत्म कर सकता है। हांगकांग यूनिवर्सिटी के शोधकर्ताओं द्वारा प्रकाशित अध्ययन के मुताबिक यह stainless steel S A R S C O V two virus को, यानी कि सार्स सी ओ वी टू जिसको ओमिक्रॉन कहा जा रहा है, इसको तीन घंटे में 99.75% तक समाप्त कर सकता है। छः घंटे में यह लगभग मतलब बहुत कम बचेगा, ये 99.99% तक इसको निष्क्रिय कर सकता है।
कोरोना वायरस सतहों पर दो तीन दिनों से ज़्यादा समय तक जीवित रह सकता है, लेकिन यहाँ पर ज़्यादा समय तक जीवित नहीं रहता है। शोधकर्ताओं ने आगे कहा कि ये एलॉय दूसरी बीमारी पैदा करने वाली जो बैक्टीरिया हैं उनको भी ख़त्म कर सकता है, उनसे भी हमारी रक्षा कर सकता है। और H one N one influenza A virus और एस्चेरिया कोलाई जैसे बैक्टीरिया को भी निष्क्रिय कर सकता है। तो याद रखिएगा इसको, ये प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Anti COVID nineteen stainless steel का निर्माण हांगकांग में किया गया है, विकल्प ए इसका करेक्ट है। पंजाब के नए डीजीपी महानिदेशक कौन बने हैं? तो सिद्धार्थ चट्टोपाध्याय जी, यानी कि विकल्प ए आपका इसका सही उत्तर होगा। तो पंजाब सरकार ने 1986 बैच के आईपीएस अधिकारी सिद्धार्थ चट्टोपाध्याय को पुलिस महानिदेशक का कार्यभार सौंपा है। अभी तक ये जिम्मेदारी इकबाल प्रीत सिंह सहोता देख रहे थे। नवजोत सिंह सिद्धू से आप परिचित होंगे, उनके लगातार मतलब विरोध के बाद इकबाल सिंह सहोता का विरोध कर रहे थे, इसके बाद यह कदम उठाया गया है। पंजाब सरकार ने 1986 बैच के आईपीएस अधिकारी सिद्धार्थ चट्टोपाध्याय को पुलिस महानिदेशक का कार्यभार सौंप दिया है। याद रखिएगा कि उत्तर प्रदेश के जो डीजीपी हैं उनका नाम है मुकुल गोयल, ओडिशा के डीजीपी का नाम है सुनील कुमार बंसल, गोवा के डीजीपी कौन है? आईडी शुक्ला हैं, केरल के डीजीपी हैं अनिल कांत और हरियाणा के डीजीपी जी कौन है? ये हैं प्रशांत कुमार अग्रवाल, हरियाणा के डीजीपी प्रशांत कुमार अग्रवाल। आगे बढ़ते हैं, सैफ अंडर 19 वीमेंस चैंपियनशिप 2021 का खिताब किस देश की टीम ने जीता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सैफ अंडर 19 वीमेंस चैंपियनशिप 2021 का आयोजन कहां पर हुआ? सोचो, उसका उत्तर मैं आपको अभी दे रहा हूं। फिलहाल इस चैंपियनशिप का विजेता रहा है बांग्लादेश। बांग्लादेश ने किसको हराया? उप विजेता भारत बना है, तो ये भी याद रखना। और इसका आयोजन कहाँ पर हुआ? ढाका में हुआ, तो याद रखना इसको भी, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बांग्लादेश महिला टीम ने फाइनल में भारत को हराकर सैफ अंडर 19 महिला चैंपियनशिप को जीत लिया है। बांग्लादेश की शाहिदा अख्तर रिपा ने टूर्नामेंट में सर्वाधिक गोल किया, इसके लिए उन्हें सबसे मूल्यवान खिलाड़ी मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर का पुरस्कार दिया गया है। 2021 सैफ अंडर 19 महिला चैंपियनशिप, यह जो सैफ अंडर 19 महिला चैंपियनशिप होता है इसका दूसरा संस्करण था। टूर्नामेंट का आयोजन 11 से 22 दिसंबर 2021 तक ढाका के BSSS Mustafa Kamal stadium में किया गया था। और 2021 सैफ अंडर 19 महिला चैंपियनशिप में पांच देशों ने भाग लिया था। पाकिस्तान को निलंबित कर दिया गया था अप्रैल में ही, इसलिए उसने इस प्रतियोगिता में पार्टिसिपेट नहीं किया है। और दोस्तों इसी के साथ अब आज का प्रश्न आपके सामने है, बताइए कि राष्ट्रीय बिलियर्ड्स का खिताब यानी कि नेशनल बिलियर्ड्स टाइटल 2021 किसने जीता है? ये प्रश्न कल के वीडियो से है। कल का वीडियो अगर आपने वॉच नहीं किया है तो जरूर वॉच कर लीजिए, रिवीजन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद, वीडियो को लाइक और शेयर आप लोग कर दिया करें नियमित तौर से। Thank you so much.